रिव्यू गियान यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है अगर आप अपने कॉफी के एक्सपीरियंस को अलग लेवल पर ले जाना चाते है तो एक बूर ग्राइंडर आपके लिए बैस्ट हो सकता है क्यूंकि ब्लेट ग्राइंडर इतने अच्छे से ग्राइंड न वो रोस्ट हो जाते है जो कि हमारे कॉफी के एक्सपीरियंस को खराब कर देता है और मैनुल ग्राइंडर के केस में क्यूंकि हम हाथ से धीरे धीरे करके ग्राइंड करते है उसी वज़े से यहाँ पर हीट भी प्रडूस नहीं होता है और जो ओरिजिनल फ्लेवर है वो में इंटेन रहता है और एक ग्राइंडर का होना क्यों जरूरी है मैं आपको बता दू क्योंकि कॉफी बिंस को अगर आप पहले से ग्राइंड करके रख देते है तो इसका जो फ्लेवर है वो स्लोली खराब होता रहता है दोस्तों मार्केट में तो काफी सारे मैनुल बूर ग् जो कि इंडियन मार्केट में सबसे ज्यादा सेल होता है तो काफी ज्यादा रिसर्च और यूजर्स फीडबैक लेकर मैंने इस वीडियो को बनाया है तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ही ज्यादा है दोस्तों मैं आपको सजेस्ट करूंगा इस वीडियो को बिना वो है जार्ट मैनुएल कॉफी ग्राइंडर जो कि आपको करीब 800 रुपे के अंदर मिल जाता है यहाँ पर आपको सेरा में कॉम्बो बूर्ज देखने को मिल जाता है और इसकी बॉड़ी बना है 304 ग्रेट का स्टेल से जिसका कलर सिल्वर है यहाँ पर आपको एजस्टिबल ग्राइंड साइस टेस्ट मिलता है और इसके बूर को क्लोकवाइज रोटेट करके धर धरे से पाउडरी ग्राइंड यहाँ पर आपकर सकते है इसका जो बॉड़ी का शेप है यह आर्क ट्राइंगुलर प्रिजम टैप का है जो कि इसको होल्ड करने में आसान बना देता है और यह चीज ग्राइंडिंग के वक्त काफी ज़दा हेलफुल होता है स्टेनले स्टील के होने के बावजूद यहाँ पर जो लोवर पार्ट है यह ट्रांसपेरेंट बना हुआ है जिससे कि आप कॉफी को देख सकते है यह एक एंट्री लेवल मैनुएल कॉफी इनिशियली काफी ज़्यादा आपको अच्छा पर्फोमेंस दे सकता है पर इतने कम प्राइस के होने के वज़े से यहाँ पर आपको जो मैटरियल है यह इतना अच्छा नहीं मिलता है तो अगर आप एक हैवी यूजर है तो आप इस प्रोड़क्ट को एवाइड कीजिए क क्योंकि लॉंग टाइम तक अगर आप इसको हैवी ली यूजर करते है तो कुछी महीनों के बाद यह प्रोड़क्ट अपना पर्फोमेंस खो सकता है चौथी नंबर पर है इंस्टा कपा ग्लास जार मैनुएल कॉफी ग्राइंडर जो कि आपको करीब पंदरा सो रुपे के करते वक्स स्पिल्स से बचाता है और यूनिफॉर्म ग्राइंडिंग और ओवर हिटिंग को एवोइड करने के लिए यहाँ पर आपको सेरे में बूर मिल जाता है जो कि आपको एक प्रिसाइस ग्राइंडिंग प्रवाइड कर देता है इस प्रोड़क्ट में आप कॉफी इन्सको फाइन या फिर कोर्स ग्राइंड कर सकते है आराम से जो कि हेलपफुल होता है फ्रेंच प्रेस ड्रेप कोफी एस्प्रेस और टर्किश ब्रू इत्यादी प्रोड़क्स में और यहाँ पर आपको स्टेलने स्थिल का लंबा हैंडल भी मिल जाता है जो कि आपके ग् ग्राइंडर को रेगुलरली धोते रहिए दोस्तों क्योंकि यह लो प्रेस प्रोड़क्ट है तो कुछी महीनों के यूज के बाद इस प्रोड़क्स का जो स्कुरू है वो लूज हो जाता है जिससे की एक एक एक्वरेट एडजस्मन मिलने में आपको प्रोब्लेम हो सकता ह तिस नमर पर जो प्रोड़aq है दोस्तों वो है हैरियो सेरेमिक manuel coffee grinder जो कि around 3000 रुपे के price range में आता है दोस्तों मैं आप सभी को बता दू के manuel coffee grinders काफी ज़ादा कीमती होता है जो की करीब 7000 से लेकर 10,000 रुपे तक vary करता है पर फिर भी अगर आप low price में एक best product चाहता है तो ये product सबसे best है, आप इस product को आग बंद करके ले सकते हैं, अगर आप एक heavy user भी है, तो भी ये product आपको काफी long time तक साथ देगा, ये हमारे लिस्ट का सबसे best product है, पर फिर भी क्योंकि ये video एक budget range के अंदर आता है, इसलिए मैंने इस product को तीसरे number पर रखा है, इस product की build quality भी क काफी ज्यादा अच्छा है की काफी ज़धा प्रेमयम मेट्रियल से बना हुआ है की यह पर और यह देखने को मिल जाता है यह प्रोडक्त काफी ज़धा पोर्टेबल भी, इस पर्णक्त में भी आपको पर्फ्ट ग्राइंडट सेट नहीं भूनता है यहाँ पर आपको trial and error करके ही इस product की grind size को निकालना पड़ेगा आर यहाँ पर आप maximum grinding two cups के लिए ही कर सकते हैं दोस्तों अब हम आ गए है हमारे दुस्रे नमबर पर जो है Love Wax Stainless Steel Manual Burr Coffee Grinder हमारे लिश्ट में ये product सबसे ज्यादा affordable product है जो की करीब 700 रुपे में आता है Precise grind के लिए यहाँ पर आपको rust free conical ceramic बूर मिल जाता है जिसे simply clockwise या counter clockwise घुमा कर grind size को आप adjust कर सकते है इस product को आप easily assemble या disemble भी कर सकते है जिससे की ये product काफी ज़्यादा आसान हो जाता है cleaning और storing के लिए इस product की compact size के लिए इस product को आप कही भी और कभी भी ले जा सकते है और अपने coffee को grind कर सकते है दोस्तो ये एक best value for money product है जो की एक anti-level user के लिए सबसे best product है और ये product उनके लिए ही best है जो की इस product को काफी frequently use नहीं करेंगे क्योंकि frequent या heavy use के लिए ये product नहीं बना है दोस्तो नमबर 1 पर जाने से पहले अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो कर लिजिए हमारे चैनल को subscribe और notification bell को ज़रूर दबाईए ताकि आप ऐसे ही gadget reviews को कभी भी miss ना करें नमबर 1 पर है इंस्टा कपा का manual coffee grinder with adjustable settings और ये product आपको करीब 1300 रुपे के अंदर मिल जाता है सिर्फ 1300 रुपे में यहाँ पर आपको एक बहतरीन coffee grinder मिल जाता है जो की आपको एक premium level experience देता है यहाँ पर आप aerospace, drip coffee, espresso, french press और Turkish brew के लिए coffee को grind कर सकते है यहाँ पर आपको premium quality construction देखने को मिल जाता है जिसकी body बना हुआ है brush stainless steel के साथ और यहाँ पर आपको conical bur mill भी मिल जाता है जो की grind करने में काफी जादा आसान है सिर्फ 2-3 मिनिट में ही यहाँ पर आप coffee को grind कर सकते है और इस product को assemble या disemble करना भी काफी जादा आसान है traveling के लिए भी इस product को आप use कर सकते है और most importantly customer services product का काफी जादा अच्छा है यहाँ पर आपको uniform coffee powder देखने को मिल जाता है और इसे adjust करना भी काफी जादा आसान है दोस्तों इन सभी products के price हमेशा change होता रहते है और इन सभी products का best buying links मैंने नीचे description में दे रखा है आप वास एक बार checkout जरूर कीजिए और अगर आप manual coffee grinder को purchase करते है तो मैं आपको suggest करूंगा कि थोड़ा expensive product है आप buy कीजिए ज्यादा affordable price में जाएंगे तो कुछी महिने को use के बार products की consistency खराब होने लगता है तो I hope दोस्तों कि आपको full details में पता चल गया होगा कि आपको एक manual बूर coffee grinder क्यों लेना चाहिए और कौन सा product आपको लेना चाहिए तो मैं ये जरूर जाना चाहूँगा कि इनमें से कौन सा product आपको सबसे best लगा है तो निचीद जरूर comment कीजिएगा कि इनमें से कौन सा product आपको best लगा है और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करने के साथ साथ अपने फ्रेंड्स एन फैमिली के साथ इस वीडियो को ज़रूर शेर कीजिए और अगर अब भी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर लिजिए और मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद